किसे वहाप सब आई होब कि आप सब ठीक होंगे अभी मैं सूबा का समय रहा था साड़े छे के करीब में हो रहा था और मैं सो के उठ चुकी हूँ अब चलती हूँ किचन में सबसे पहले करेंगे दूद को गरम क्योंकि दूद फटने का डड़ाता है इसलिए और दूद को एक तरफ चाय चड़ाएंगे उसके बाद चाय बना लेते हैं तो देखते हैं पले नहां के आते हैं की पले चाय पीते हैं इसे कुछ मैंने सोचा नहीं है लेकिन घरया ऊपूल लगाया उसके बाद में से घरया लगाती हूं और काजल में तरफ रहनए दीख रहा है तो फटता नहीं है तो यहाँ पर बीश्टीं लगार चुक्टीं हूं संदुर और बाल भीस प्र सोचीँ है तो गया ही बीशम गरम है इसे लग जब हैं गरमें लग रहा है कि मतलब कहीं भर्ठी में घूस गाई है तो क्या बोले चलती हूं उसको जूड़ा बना लेते हैं और चलते हैं की चन में देखते हैं क्या कुछ करना है विसूबगा वह थी शुबह का समय हो रहा था शारे च्छी के करीब में हो रहा है साथ बज रहा था और अब चाय को गरम कर लिए एक चावा जड़ा दिए अब चाय पी लेंगे उसके बाद देखते हैं सब्जी क्या कुछ बनेगा सब्जी तो घूड़ा और चाना का सब्जी बनाना था कल रात में ही मैं चाना को भीगो दी थी क्योंकि मतलब फूल जाता है तो अच्छा रहता है सब् चाय को पी लेती हूं और उसके बाद चलती हूं सब्जी भी काटेंगे सो यहां पर देख सकते हैं कि मैं सब्जी काट रहे हूं कर दो कर दो दो कर दो अच्छा रहे हूं तो मैं वीडियो को थुरा फास्ट कर दी थी और वीडियो पसंद है तो मैं एक सब्सक्राइब कर देना और जो लोग चैनल पे नहीं है फिली सब्सक्राइब कर देना अब चलती हूं कीचर में तो देख सकते हैं एक तरफ प्याज को काटे थे फिर प्याज लौसन हारा मर्चा और तेपाथ सब को रख लिये थे प्लेट में फिर तेल हो गई गरम इसमें डाल दिये जीरा तीपाथ मर्चा और लौसन प्याज को डालके 10-15 मिनट तक भूनेंगे उसके बार डाल देंगे को जो दाल राज में भी गोओ थे हुशा चॉब में डालेंगे हर्ली धनिया जिरा मरेच मदलब मसाला जो भी होता है जो हम लोग डेली उच करते हैं उसके पीर तो भून लेंगे उसके तो फ्रेंड खाना पीना तो बन गया पुरा का में तुझे हो चुका है और मैं आ गई हूँ तो मैं आ गई हूँ और चलती हूँ थोड़ा सा आराम करेंगे उसके बाद ही कुछ करेंगे तो आई होब कि आज के ब्लॉग आपको पसंद रहे होगा वीडियो पसंद तब एक्स